क्या होती है इंसेक्टिसाइड फॉर्मूलेशंस? पेस्टिसाइड दवाई के ऊपर लिखा C S E C W P W G S L C S S P S G W D G, ये सब बोतलों के ऊपर लिखा होता है। क्या होता है, क्यों लिखा जाता है, इंसेक्टिसाइड फॉर्मूलेशन क्या है, और आपको बताएंगे इन फॉर्मूलेशन का सही तरीका क्या है, इसकी डोज व छिड़काव किस तरह से करना चाहिए। तो किसान भाइयों, इन सभी की आज हम बात करेंगे, किस फॉर्मूलेशन को किस फॉर्मूलेशन के साथ मिलाना चाहिए, किसको नहीं मिलाना चाहिए, इन सब पे आज बात होगी। इसके साथ ही होगी आज के खास ज्ञान की बात। तो किसान भाइयों, मैं हूं LR chaudhary, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Kheti discovery 29। अगर किसान भाइयों आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। किसान भाइयों, आप हमें डिस्क्रिप्शन में जाके हमारे फेसबुक वाले पेज को फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, शेयर चैट और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। किसान भाइयों, मेरा पेस्टिसाइड कंपनियों में 20 साल का एक्सपीरियंस है, उसके भी पर हमारी प्रैक्टिकली एंड टेक्निकली जानकारी जो वीडियो होती है वो एकदम स्टिक होती है। तो चलते हैं, बात करते हैं ये ऊपर जो लिखा जाता है ये क्या होता है, इन्हें क्यों लिखा जाता है, इनकी फार्मूलेशन क्या होती है, इन्हें किस किस फार्मूलेशन के साथ करना चाहिए, किसके साथ नहीं करना चाहिए, छिड़काव में कौन सी कौन सी सावधानियां होनी चाहिए। तो अगर बात करें कि ये क्या है, यह एक इंसेक्टिसाइड फॉर्मूलेशन होती है जो ऊपर लिखी होती है। यह दवाई की कैटेगरी को शो करती है। क्यों लिखा जाता है इसे? इसलिए लिखा जाता है कि दवाई की पहचान हो सके, दवाई का पता लग सके कि इसे किस फॉर्मूलेशन के साथ करना चाहिए, किसके साथ नहीं करना चाहिए, ये कौन सी रिएक्शन कर सकती है या नहीं कर सकती है, ये हर्बिसाइड है, इंसेक्टिसाइड है, फंगिसाइड है, इस तरह की जो है इससे जानकारियां साबित होती है। दूसरा, डिपार्टमेंट की एक रूल ऑफ रेगुलेशन होती है, उसके मुताबिक इसे सैम्पलिंग में प्रॉब्लम नहीं होती, सैम्पलिंग लेने में डिपार्टमेंट को आसानी होती है और उसी डिपार्टमेंट के पैमाने के आधार के ऊपर ही उसकी सैम्पलिंग और जांच की जाती है। तीसरा इसका ये है कि इसकी दुकानदार द्वारा सही पहचान करके किसान को दवाई दी जाती है, कंपनी वालों द्वारा सही पहचान करके किसान को दवाई दी जाती है ताकि किसान को तरीका इजी रहे कि उसको कौन सी दवाई के साथ इसे मिक्स करना है, कौन सी के साथ नहीं करना है, ये फंगिसाइड है, इंसेक्टिसाइड है, हर्बिसाइड है, क्या है। अब बात करते हैं इसकी फॉर्मूलेशन की। तो यह एक इंसेक्टिसाइड फॉर्मूलेशन होता है। जैसे कि आज का हमारा टाइटल है C J insecticide formulation. C J meaning C J की फुल फॉर्म इनकैप्सुलेटेड ग्रेनुअल्स। यह सूक्ष्मतमक तरीके के साथ एक दानेदार प्रोडक्ट होता है, जैसे कि फोरेट 10% सी जी, कार्बोफुरान 3% सी जी। यह देखने में दूर से पाउडर जैसा दिखता है, बट महीन छोटे छोटे कण होते हैं, तभी यह ग्रेनुअल्स की कैटेगरी में आता है। इसका नाइट्रोजन फास्फोरस की तरह सीधा छिड़काव किया जाता है। किसान भाइयों, आज का ज्ञान, मेरा तजुर्बा आपके लाभ की अगर बात करें तो इसे ज़मीन के कीड़े, जड़ रोग, रूट रोट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यह भूमि के लिए नुकसानदायक होता है क्योंकि यह भूमि के मित्र कीट भी खत्म कर देता है। इसलिए इसे अगर फसल को ज़्यादा ही ज़रूरत महसूस हो जब लगे कि इसके बगैर कोई चारा नहीं है तभी इस्तेमाल करें। और इसके छिड़काव के दो महीने पहले व दो महीने बाद तक ट्राइकोडर्मा व माइकोराजा का छिड़काव नहीं होना चाहिए, क्योंकि ट्राइकोडर्मा व माइकोराजा बैक्टीरिया युक्त तो होता है और उसे कार्बोफुरान व फोरेट ख़त्म कर देते हैं। ये टेक्निकल इसे ख़त्म कर देगा, इसलिए हमारा जो खर्चा है ट्राइकोडर्मा व माइकोराजा का वेस्ट ही जाएगा। तो किसान भाइयों, ये थी संपूर्ण जानकारी। जानकारी आपको अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें ताकि अन्य किसान भाई फायदा उठा सकें। मिलते हैं किसान भाइयों नेक्स्ट फॉर्मूलेशन DS formulation के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।